यह डिजिटल का जमाना है डिजिटल कनेक्टिविटी चाहिए मोबाई टावर दूर सुदूर पहडों में भी लगाने का बड़ातीज अभ्यान चलाया है भाई और भहनों मोदी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की गारंटी आप याद कीजिए कॉंग्रेस की कमजोर सरकारों ने शाहपूर कंडी डेम को कैसे दसकों तग लटका है रखा जम्मू के किसानों के खेच सूखे थे गाम अंदेरे में थे लेकिन हमारे हक का रावी का पानी पाकिस्तान जा रहा था मोदी ने किसानों को गारंटी दी थी और इसे भी पूरा करके दिखाया है इसे कठुआ और सांबा के हजारों किसानों को फाइदा हुआ है यही नहीं इस डेम से जो बिजली पैदा होगी वो जम्मू कश्मीर के घरों को रोशन करेंगे भाई और बैनों मोदी विक्सीद भारत के लिए विक्सीद जम्मू कश्मीर के निर्मान की गारंटी दे रहा है लेकिन कॉंग्रेस नेशनल कॉंफरेंस पीडीपी और बागी सारे जम्मू कश्मीर को फिर उन पुराने दिनों की तरफ ले जाना चाहते हैं इन परिवार चलीत पार्टियों ने परिवार के बारा ही चलने वाली पार्टियों ने जम्मू कश्मीर का जितना नुक्सान किया उतना नुक्सान किसी ने नहीं किया है यहां तो पुलिटिकल पार्टिया मतलब आप दे फैमिली बाई दे फैमिली फोर दे फैमिली सक्ता के लिए इन्होंने जम्मू कश्मीर में 370 की ऐसी दिवार बना दी थी कि जम्मू कश्मीर के लोग बहार नहीं जौँख सकते थे और बहार वाला जम्मू कश्मीर की तरब नहीं जौँख सकता था और ऐसा भ्रह्म बना के रखा था कब अज उनकी जिन्गी ये 370 है तब ही बचेगी ऐसा जूट चलाया ऐसा जूट चलाया आपके आशिरवाद से मोदी ने 370 की दिवार गिरा दी दिवार गिरा दी इतना नहीं उस मलवे को भी जमीन में गाड़ दिया है मैंने मैं चुनावती देता हूँ हिंदुस्तान की कोई पॉलिटिकल पार्टी हिम्मत करके आ जाए विज्येश करके मैं कॉंग्रेस को चुनावती देता हूँ वो गोसना करें वो 370 को वापिश लाएंगे ये बेश उनका मुह तक देखने को तयार नहीं होगा ये कैसे कैसे भर्म फ्यलाते हैं कैसे कैसे लोगों को डरा के रखते हैं ये कहते थे 370 हटी तो आग लग जाएगी जम्मू कश्मीर हमें छोड़ के चला जाएगा लेकिन जम्मू कश्मीर के नवजवानों ने इनको आइना दिखा दिया अब देखिए जब यहां उनकी नहीं चली जम्मू कश्मीर के लोग उनकी असलियत को जान गए अब जम्मू कश्मीर में उनके जूटे वादे ब्रह्म की माया जाल नहीं चल पा रही है तो यह लोग अब जम्मू कश्मीर के बाहर देश के लोगों के भी ब्रह्म फैलाने का खेल खेल रहे हैं यह कहते हैं कि 370 के हटने से देश को कोई लाब नहीं हुआ जिस राज्य में जाते हैं वहाँ भी बोलते हैं तुमारे राज्य को क्या लाब हुआ तुमारे राज्य को क्या लाब हुआ तिन सो सत्तर के हटने से क्या लाब हुआ है वो जम्मू कश्मीर की मेरी बेहन बेटियों को पूछो जो अपने हकों के लिए तरस रही थी यह उनका भाई यह उनका बेटा उन्हाने उठके हक बापिस दिये हैं जरा कॉंग्रेस के लोगों जरा देश भरके दलीत नेताओं से मैं कहना चाहता हूँ यहां के हमारे दलीत भाई बेहन अमारे वालमी की भाई बेहन देश आजाद हुए तब से परेशानी जेल रहे थे जरा करके उन्हालमी की भाई बेहनों से पूछो गड़ा अबराममर से पूछो कोली से पूछो और पहड़ी परिवार हो मचैल माता की भूमी में रहने वाले मेरे पड्री साती हो अब हर किसी को सम्विधान में मिले अधिकार मिलने लगे है अब हमारे फूछो की भी माताओं को चिंता नहीं करने पड़ती क्योंकि पत्थर बाजी नहीं होती है इतना ही नहीं गाटी की वो माताओं मुझे आथिरवाद देती हैं उनको चिंता रहती थी कि बेटा अगर दो-चार दिन दिखाई न दे तो उनको लगता था कहीं गलत हाथों में तो नहीं फस गया है आज कश्बीर गाटी की हर माता चेन की निंद सोती हैं क्योंकि अब उनका बच्चा बरबाद होने से बच रहा है साथियों अब स्कूल नहीं जलाए जाते बलकि स्कूल सजाए जाते हैं अब यहां अब यहां